नमस्कार आज आम इस वीडियो में देखेंगे स्टॉक रिकंसिलेशन स्टॉक रिकंसिलेशन का उप्षिन उपर करने के लिए आपको लोगो बटर पर क्लिक करना है प्रोफाल पर क्लिक करना है यहां पर आपको सर्वी सेंट टूल का उप्षिन सेलाइक करना है यहां पर एक साथ पूरे साल का रिकंसिलेशन करते हो तो आपकी लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है अगर आप ये stock रिकंसिलेशन का feature यूज करते हो तो proper जो system में stock है और physically जो stock है वो आपका daily basis पर रिकंसिलेशन आप कर सकते हो इसमें आपको यहाँ पर daily item counted का option मिल जाता है कि आपके जो staff member है वो staff member का जब भी assign role करते हो तो आपको रोल में inventory रिकंसिलेशन का रोल आपको assign करना है जिससे कि आपकी जो staff member है उनको रिकंसिलेशन का access मिल जाए तो उनको जैसे ही आपने यहाँ पर daily item count का option है तो यहाँ पर आपको item count उनको daily में कितनी करनी कितनी रिकंसिलेशन करनी तो यहाँ पर आप कम ज्यादा कर सकते हो दूसरा option है stock adjustment का अगर आपके जो staff member है वही stock adjustment करेंगे तो आपको यहाँ पर yes करना है अगर आप owner food करेंगे तो यहाँ पर आपको no कर देना है और यह आपको setting करने के बाद save कर देना है आपके जो staff member है वो अपने staff login में login करेंगे तो उनको जो first time login करेंगे तो software में उनको reconciliation का option पहले ही आ जाएगा वो जब भी stock reconciliation clear करेंगे submit करेंगे उसके बाद ही उनको software में login होगा अभी हम staff member के account में login करके देखेंगे यहाँ पर हमने staff member का account login कर रहे है तो इस तरह से उनको stock reconciliation करना है यहाँ पर आपने जितनी पी item उनको reconciliation के दिए दी गई है उतनी item उनको physical जाके check करनी है और यहाँ पर उतना stock लिखना है यहाँ पर stock लिखने के बाद ही system उनको login करने देगी यहाँ पर उन्होंने जो stock लिखा है उसके बाद यहाँ पर submit कर देना है submit करने के बाद ही उनको system में यहाँ पर login होगा अभी हम देखेंगे owner account में report किस तरह से उनको show होगा अभी हमने owner account में यहाँ पर login किया है उसकी बाद उनको profile बाद पर click करना है profile सरी सेंट руб reconciliation यहाँ पर देख पाएंगे कि उनके कौनसे स्टाफ ने daily wise रिपोर्ट चेक किया है और यहाँ पर उनको report चेक करना है तो यहाँ पर report पर pä' उनको click करना है यहाँ पर उनको date लिखनी है कौनसा stock status रखना है all, current और only mismatch है वही देखना है यहाँ पर उनको press select करनी है और go button पर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर owner चेक कर पाएंगे कौनसे staff member ने यहाँ पर reconciliation किया है कौनसी item है और यहाँ पर reconciliation stock और system में जो stock है वो यहाँ पर देख पाएंगे तो इस तरह से reconciliation का feature यूज होगा Thank you